दक्षिण प्रांत में कांची नगरी में तर्क, व्याकरण आदि समस्त शास्त्रों के व्याख्याता, अनेक प्रकार के दुर्धर चारित्र अनुष्ठान के अनुष्ठाता महामुनि श्री समंतभद्र स्वामी थे। तीव्रतर घोर दुख को देने वाली असाता वेदनीय कर्म के उदय से उन्हें भस्मक व्याधि नाम का रोग उत्पन्न हो गया, जिसकी पीड़ा से पीड़ित हो वे दिन रात चिंतन करते कि इस व्याधि से पीड़ित होने के कारण मैं जिन दर्शन की सेवा करने में असमर्थ हूँ, इसलिए इस रोग के उपशम के लिए कुछ उपाय करना चाहिए। इस रोग की उपशम विधि तो पौष्टिक प्रचुर मात्रा में आहार ही है, अन्य कुछ नहीं। ऐसे आहार की प्राप्ति का यहाँ पर अभाव है। जिस देश में, जिस स्थान में, जिस किसी भी लिंग को अपनाकर ऐसे आहार की प्राप्ति होगी, उस आहार को मैं ग्रहण करूँगा। ऐसा मन में विचार कर कांची नगरी को छोड़ दिया और उत्तरापथ की ओर चल दिए। चलते हुए वे पुंड्र नगर में आए। वहाँ बौद्धों की बृहद विहार में महादानशाला को देखकर मन में विचार किया कि यहाँ मेरी भस्मक व्याधि का उपशम हो सकेगा। ऐसा सोचकर बौद्ध भेष धारण कर लिया। वहाँ पर भी उस रोग के अनुकूल विशिष्ट अधिक आहार न मिलने पर वहाँ से निकलकर उत्तरापथ की ओर अनेक नगरों और ग्रामों में घूमते हुए दशपुर नगर पहुँचे। वहाँ पर वैष्णव भगवंतों के महामठ को देखा, जहाँ विशिष्ट दाता लोग प्रतिदिन उत्कृष्ट भक्ति से विशिष्ट पुष्ट आहार का दान देते थे। दान लेने वाले दिव्य अनेक भगवंत लिंग के साधु थे। यह देखकर उन्होंने बौद्ध भेष का त्याग कर वह भगवत लिंग धारण कर लिया। वहां पर भी भस्मक व्याधि का उपशम हो सके ऐसा विशिष्ट प्रचुर मात्रा में आहार उपलब्ध ना हो सका, इसलिए वहां से निकलकर अनेक दिशाओं में, अनेक देश, नगर, ग्राम आदि में भ्रमण कर वाराणसी आ पहुँचे। वहां कुल घोष से सहित योगी लिंग को धारण कर घूमने लगे। शिवकोटि महाराज ने शिव का एक विशाल मंदिर बनवाया था। वह मंदिर बहुत सुंदर था। वहाँ उन्होंने प्रचुर मात्रा में अठारह प्रकार के भक्ष्य भोजन को नैवेद्य से युक्त देखा और विचार किया कि यहाँ मेरे रोग का उपशम अवश्य होगा।
यह सोच ही रहे थे कि कुछ लोग शिव की पूजा विधान करके बाहर आए और नैवेद्य को बाहर रख दिया। यह देखकर समंतभद्र स्वामी हंसने लगे और बोले, क्या आप में से किसी के पास भी इतनी सामर्थ्य नहीं कि राजा के द्वारा परम भक्ति से भेजा हुआ आहार देवता को यहाँ अवतरित कर खिला सके? यह सुनकर उपस्थित लोगों ने कहा, क्या आप देवता का आह्वान कर उसे भोजन करा सकते हैं जैसा कि आप कहते हैं? योगी भेषधारी समंतभद्र स्वामी ने कहा, हाँ, मैं ऐसा कह सकता हूँ। तब उन लोगों ने राजा को कहा कि हे प्रभु, आपके महादेव की पूजा विसर्जन के उपरांत दिव्य नैवेद्य को जब हम लोग बाहर रख रहे थे तो उसे देखकर एक योगी ने कहा, मैं देव को यहाँ उतार कर यह संपूर्ण सुंदर भोजन उसी को करा सकता हूँ। यह सुनकर राजा को कौतुक उत्पन्न हुआ। दिव्य रसवान दधी, दूध, घी के सैकड़ों घड़ों के साथ साथ प्रचुर खंड शक्कर, इक्षुरस आदि को लेकर वह राजा शिव मंदिर आ पहुंचा। तब योगी से कहा, भगवान देव को भोजन कराओ, अभी कराता हूँ। ऐसा कहकर समस्त रसवान पदार्थों को अंदर ले जाकर ठीक तरह से अंदर से मंदिर को देखकर दरवाज़ा लगाकर बहुत शीघ्र भोजन कर द्वार को खोलकर बाहर आ गए और कहा, सभी बर्तनों को बाहर ले आओ। जिससे राजा को महान आश्चर्य उत्पन्न हुआ, जिससे वह प्रतिदिन और अधिक रसवान भोजन बनवाकर भेज देता। ऐसा करते हुए क्रमशः छह मास बीत गए, जिससे रोग का उपशम हो गया तथा आहार ज्यों का त्यों रखा रहा। तब उन लोगों ने कहा, हे योगींद्र, यह रसवान अन्न क्यों इसी प्रकार रखा है? तब योगी ने कहा, भगवान अब तृप्त हो गए हैं, इसलिए थोड़ा ही खाते हैं। यह सर्व वृत्तांत उन लोगों ने जाकर राजा को बताया। राजा ने प्रणाल स्थान में, अर्थात जहाँ से महादेव के अभिषेक का जल निकलता है, वहाँ एक धूर्त बालक को निर्माल द्रव्य से ढककर रख दिया। जब योगी ने दरवाज़ा लगाकर स्वयं ही भोजन किया तो उस बालक ने देख लिया और राजा से सब कह सुनाया कि हे प्रभु, वह योगी किसी देवता को उतार कर भोजन नहीं कराता, किंतु दरवाज़ा लगाकर स्वयं ही खाता है। इस प्रकार सब वृत्तांत सुनकर राजा क्रोध से आग बबूला हो गया और योगी से बोला कि तुम झूठे हो, तुम किसी देवता को बुलाकर भोजन नहीं कराते, किंतु स्वयं दरवाज़ा लगाकर खाते हो। तुम देवता को नमस्कार भी नहीं करते, आखिर ऐसा क्यों?
यह सुनकर योगी ने कहा, मेरा नमस्कार यह देव सहन नहीं कर सकता। जो वीतराग हो, अठारह दोषों से रहित हो, वह ही मेरा नमस्कार सहन करने में समर्थ है। इसलिए मैं इनको नमस्कार नहीं करता। यदि करता हूँ तो यह देव खंड खंड हो जाएगा। यह सुनकर राजा ने कहा, यदि यह मूर्ति फटे तो फट जाए, किंतु तुम नमस्कार करोगे। मैं तुम्हारे सामर्थ्य को देखता हूँ। तब योगी ने कहा, कल सुबह मैं आपको अपनी सामर्थ्य दिखाऊंगा। ठीक है। ऐसा कहकर राजा ने योगी को देवगृह के बीच में रख दिया और मंदिर में एक के बाद एक सैकड़ों योद्धाओं और हाथियों की टोली से बड़े यत्न के साथ सुरक्षित किया। मैंने बहुत शीघ्र ही बिना सोचे विचारे ऐसा कह डाला, मैं नहीं जानता कि अब क्या होगा। इस प्रकार की चिंता से योगी का अंतःकरण व्याकुल था। तभी रात्रि के दूसरे पहर में शासन देवी अंबिका का आसन कंपायमान हुआ और वह आकर प्रकट हुई। शासन देवी ने कहा, भगवान, चित्त को व्याकुल मत करो। आपने जैसा कहा वैसा ही होगा। स्वयं भुवा भूत हितेन भूतले इत्यादि चतुर्विंशति तीर्थंकर देवों की स्तुति करते हुए वह मूर्ति फट जाएगी। ऐसा कहकर योगी समंतभद्र को चिंता से मुक्त करके वह अदृश्य हो गई। देवी के दर्शन से उन्हें परम संतोष हुआ और चतुर्विंशति तीर्थंकर की स्तुति तैयार की, जिससे उनका चित्त और अधिक उल्लसित हो गया तथा मुख कमल खिल गया और वह परम आनंद में स्थित हो गए। जब सुबह हुई, राजा कौतूहल के साथ सभी प्रजाजनों के साथ आया। देवगृह के द्वार को खोला और योगी को बाहर लाया। योगी को लाते हुए योगी का चित्त प्रसन्न था। योगी का मुख कमल सा विकसित था और शरीर प्रभायुक्त था। महाप्रताप झलक रहा था, जिसे देखकर राजा को चिंता हुई। योगी का शरीर आज तो और अपूर्वता लिए हुए है। इससे स्पष्ट है कि यह अपनी प्रतिज्ञा का निर्वाह अवश्य करेंगे। इसलिए राजा ने कहा, हे योगींद्र, देवता को नमस्कार करो, मैं तुम्हारी सामर्थ्य को देखूंगा। तब भगवान ने स्वयं भुवा भूत हितेन भूतले को आदि करके स्तुति करना प्रारंभ किया। स्तुति करते हुए अष्टम तीर्थंकर श्री चंद्रप्रभ भगवान की स्तुति की। तब तमस्तमोरेरिव रश्मिं भिन्नम। इस प्रकार स्तुति वचन का उच्चारण करते हुए वह शिव का लिंग फट गया और चार मुख की प्रतिमा निकल पड़ी। जय जयकार होने लगी, जिससे राजा और समस्त प्रजा को महान आश्चर्य उत्पन्न हुआ। राजा ने कहा, हे योगिन, आप अद्भुत सामर्थ्य से युक्त हैं, किंतु आपका लिंग अव्यक्त है। आप कौन हैं? तब भगवान ने कहा, मैं कांची में नग्न दिगंबर साधु होकर रहा, लाम्बुश में मल से मलिन शरीर को पीत श्वेत बनाकर रहा, पुंड्र नगर में शाक्य भिक्षु, दशपुर नगर में भिष्टभोजी परिव्राजक और वाराणसी में चंद्रमा के समान सफेद और पीला सफेद शरीर बना तपस्वी बनकर रहा। राजन, जिसकी शक्ति हो वह मेरे सामने आकर वाद करे। मैं जैन निर्ग्रंथवादी हूँ। पहले मैंने पाटलिपुत्र नगर में भेरी बजाई, इसके बाद मालव, सिंधु, ठक देश, कांचीपुर में और वैदिश में वाद भेरी बजाई। तदुपरांत करहाटक में बहुत बड़े बड़े विद्वानों के साथ लोहा लिया है। हे राजन, मैं वाद करने के लिए शार्दूल के समान क्रीड़ा करता हुआ विचरण करता रहा हूँ। ऐसा कहकर उन्होंने कुल घोष वेश को छोड़कर निर्ग्रंथ जैन लिंग को धारण कर लिया और लघु पिच्छिका से युक्त हो गए। इस प्रकार समस्त एकांतवादियों को anekantvad से जीतकर जिन शासन की प्रभावना की। यहाँ पर कुदेवों को नमस्कार नहीं करने से सम्यक दर्शन को प्रकाशित किया और समस्त एकांतवादियों का निराकरण कर सम्यक ज्ञान का उद्योतन किया। इस प्रकार समंतभद्र स्वामी द्वारा किए गए अद्भुत आश्चर्य को देखकर शिवकोटि महाराज को, प्रजाजनों को और उपस्थित लोगों को जैन दर्शन में महती श्रद्धा और परम विवेक उत्पन्न हुआ। शिवकोटि ने चारित्र मोह के क्षयोपशम विषय से और परम वैराग्य संपत्ति से युक्त होने के कारण राज को छोड़कर तप को ग्रहण कर सकल श्रुत में अवगाहन कर लिया। लोहाचार्य के द्वारा विरचित चौरासी हजार श्लोक प्रमाण आराधना ग्रंथ को मंद बुद्धि अल्पायु वाले प्राणियों पर अनुग्रह के आशय से ग्रंथ को संक्षिप्त किया। अर्थ रूप से अरहलिंग इत्यादि चालीस सूत्रों में परिपूर्ण कर साढ़े तीन हजार श्लोक संख्या में मूलाराधना ग्रंथ को तैयार किया। बोलिए samantbhadra acharya की जय।